तो बच्चो इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं आगे स्टोरी ओके तो बच्चो देखो यहां पर सोफे पर बैठी हुई है जो टीचर है थॉम्शन और उनको जो लैटर मिलते हैं तो इस तरह से वो पढ़ रही है ऐसी उनको एक लैटर मिला हुआ है तो वो पढ़ रही है तो आगे बच्चो क्या होता है देखो the story does not end there मतलब The story does not end मतलब कहानी केवल यहीं पर खतम नहीं होती है यूशी देखो आगे क्या होता है आप देखेंगे आप जानेंगे there was yet another letter, that spring spring, s-p-r-i-n-g spring spring आप जानते हो किसे क्या पर है अब आपके दिमाख में आ रहा होगा वो जो spring होती है, जो खिलोनों में लगी रहती हो वाले spring लेकिन इसका meaning वो नहीं है ये spring बच्चों चों मौसम होता है जो बसंत रित्व होती है जिसमें खुब सारे फूल खिलते है है ना, ये पताए कब आती है ये फरवरी में आती है ओके जब फरवरी मंत होता है तो फरवरी मंत में जो मौसम होता है है ना, तो वो spring रित्व होती है वसंत रित्व होती है जब चारों तरफ है ना, हर्याली और fully full रहते हैं ना खुश हुई रहती है तो उस spring जो है एक और letter जो है Mrs. Thompson को मिलता है किसकी तरफ से Teddy student की तरफ से जो उनका student था Teddy said Teddy ने कहा उस letter में Teddy ने लिखा मतलब कहा He had met this girl वह इस लड़की से मिला था and was going to be married और साधी करने वाला था यानि साधी होने वाली थी उसकी उस लड़की से He explained उसने वताया that his father had dead a couple of years ago यानि उसके जो फादर है वो कुछ सालों पहले गुज़र चुके हैं मर चुके हैं मर चुके थी मनला and he was wondering if Mrs. Thomson और उसको बहुत ही अच्छा लगेगा किसी से Mrs. Thomson might agree to sit at wedding in the place यानि Mrs. Thomson जो है might agree सहमत हो जाएं to sit बैठने के लिए at the wedding सादी में शमारो में in the place उस जगे पर that was usually जो की सामनत है reserved reserved रहती है for the mother of the groom यानि जो दूला होता है लड़के जो वर होता है उसकी मा की बैठने के लिए जो जगे होती है वहाँ पे Mrs. Thomson बैठने के लिए ready हो जाएं तो बच्चों देखो कितनी भावग बात जो है उस बच्चे ने अपनी टीजर से बोली है वो क्या कह रहा है कि मेरे फादर जो है उसकी मा तो पहले ही खत्व होई थी जब जब चोटा था हो है ना देखो मैं बताएं जो साधी जब होती है तो लड़की की तरब से जो लड़का होता है यानि जो दूला होता है उसको गुरूम कहते ही है तो जब साधी होती है तो दूले की जो मा है ना उसको बैठना होता है है। ना पूजा वगर्वा उती हैं जो रस्म मग होती है जो पंडित रस्म करता हुआ तो उसके लिए बैज़ना बड़ता है तो मां काूल नहीं है तो उसकी मां तो नहीं है तो वो मिसेस ठॉंपशन से बोल रहा है टेड़ी कि आप मेरी मां की चगे पर बैठ सकती हैं, okay, मैं लगा उन्सकों कह रहा है कि अगर आप तैयार हो जाएं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, तो इस बात से बच्चों, मैं लगा जो उसकी जो टीचर थी उनको बहुत अच्छा लगा, है न, इतना अच्छा लगा कि वो रोने लग गए हूँ, Of course, बिलकुल, sure, पक्का, जरूर, क्यों नहीं, Mrs. Thompson did, तो Mrs. Thompson ने ऐसा किया, बहुत वो ready हो गई, तैयार हो गई, मान गई, And guess that, and guess what, और बताओ आगे, अनुवान लगाओ, क्या हुआ होगा आगे, तो बच्चों, see war, बहुत उन्होंने पहना, That bracelet, उस bracelet को पहना, उस kangan को पहना, The one with several rhino, rhino stones missing, जिसमें से कई rhino stones, यानि उसके जो मोती थे, वो missing थे, अनुवान उसमें से बीच बीच से गाइब थे, moreover, इसके अलावा, she made sure, she was wearing the perfume, और उन्होंने वो perfume भी लगाया, perfume भी use किया, that teddy remembered his mother, जो कि teddy को उसकी मा की याद दलाता था, wearing on their last Christmas together, जो कि उसकी माने, teddy की माने, अन्तिम जो Christmas उन्होंने एक सा सेलिबरेट किया था, मनाया था, और उनकी माने उस Christmas पे जो पेना था, तो wearing on their last Christmas together, जो उन्होंने अन्तिम Christmas, मरला उनकी मा कोई खतब होने से पहले, जो भी उनका अन्तिम Christmas बेभा, उसकी माने जो bracelet पेना था, और जो perfume यूज किया था, वही perfume और ब्रेसलेट, जो है, teddy ने gift दिया था, Christmas पे अपनी टीचर को, और उसकी साधी में भी, वही bracelet पेन के, और वही perfume यूज करके, लगा के, छड़क के, उसकी साधी में, जो उसकी टीचर गई, तो they hugged each other, नोंने एक दूसरे को गले लगाया, and Dr. Stoddard, अब वो डॉक्टर बन गया, जो teddy था, अब वो डॉक्टर बन गया, देखो, डिगरी उसको मिल गी, डॉक्टर गी, तो Dr. Stoddard, विस्पर्ड, W-H-I-S-P-E-R-E-D, विस्पर्ड, विस्पर्ड का मतल़ होता है, जैसी बहुत कानों में फस्पुस आते ही न, जैसी आपको किसी से अपने फ्रेंड से कोई बात कहनी है, तो आप बोलते हैं जन्नली, ऐसी कान में बोलते हैं न, दीरी-दीरी से आज क्या लाया है, ऐसी दीरी-दीरी चे बोलते ही न, तुमारे बेग में क्या रखा है, ऐसी दीरी-दीरी बोलते ही हैं न, तो कानों में फस्पुस आते हैं, तो इंगलिस में कहते हैं विस्पर्ड, क्या कहते हैं, विस्पर्ड, तो Dr. Stoddard ने फस्पुस आया, कानों में धिरे से बोला, क्या, इन्दा Mrs. Thompson's ear, Mrs. Thompson's कानों में धिरे से फस्फुस आया, और क्या बोला, Thank you, मैं बहुत-बहुत धन्यवाद, Mrs. Thompson, Mrs. Thompson, बहुत-बहुत धन्यवाद, और किसके लिए, believing in me, मुझ में विश्वास करने के लिए, मुझ पर विश्वास करने के लिए, Thank you so much for making me feel important, और मुझे important feel कराने के लिए, कि मैं भी कुछ हूँ, मैं भी कुछ important, मैं भी कुछ अच्छा कर सकता हूँ, Showing me, और ये दिखाने के लिए, that I could make a difference, कि मैं भी कुछ फर्क पैदा कर सकता हूँ, तो ये दिखाने के लिए, टैडी ने उनके कान में खुस पुसाया, और ये सब्द बोले, कि मुझ पर विश्वास करने के लिए, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, और मुझे important feel कराने का, और ये एसास दिलाने का, कि मैं कुछ फर्क पैदा कर सकता हूँ, देखो आगे क्या हुथा है, Mrs. Thompson with tears, T-E-R-S, tears है नहीं, tears जानते कुछे केते हैं, आंसू जो आ जाते हैं, आंसू को कहते हैं, tears, Mrs. Thompson with tears in her eyes, तो अपनी आँखों में आंसू लिए हुए, whispered back, वापस सी वसबसाया, इस बार Thompson ने, Teddy की कानों में वसबसाया वापस सी, और क्या बुला, she said, और उन्होंने कहा, she said, उन्होंने कहा, Teddy, Teddy, you have it all wrong, यानि, तुम ये सब गलत कह रहे हो, यानि उसकी teacher ने बुला, कि तुम ये गलत कह रहे हो, you were the one, केवल तुम वो थे, मतलब मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, लेकिन केवल तुम वो थे, who taught me, जिसने मुझी सिखाया, teacher बुल रही है बच्चो, पहले तो उसने बुला था, Teddy ने, कि आप मुझे में विश्वास करने के लिए thank you, और इस तरह से बात कही, लेकिन जब Thompson ने, teacher ने उसकी बात सुनी, तो वापस से उसको बुला, के नहीं, Teddy, आप गलत कह रहे हो, उल्टा, तुम ने, मुझे ये बताया, केवल तुम वो थे, तुमने मुझे सिखाया, you, who taught me, मुझे सिखाया, that I could make a difference, के मैं एक फर्क पैदा कर सकती हूँ, I did not know, मैं नहीं जानती थी, how to teach, कैसे पढ़ाया जाए, until I meet you, जब तक की तुमसे मैं नहीं मिली थी, यानि तुमारे, तुमसे मुलाकात होने के, पहले मैं नहीं जानती थी, कैसे पढ़ाया जाए, ओके, तो try to make a difference, एक फर्क पैदा करने की कोशिश करो, in someone's life today, किसी और की जिंदगी में, आज, जैनि आज अगर हम किसी की जिंदगी में कुछ फर्क पैदा करने के लिए, ठीके, कोशिश करते हैं, तो tomorrow, तो आने वाला कल, ठीके, तो just do it, और इसे अभी करो, random acts of kindness, random का मतलब विवर्चो क्या लिख रहा है, random, random माने, इनि की बस योँ ही, बिना किसी सोचे समझे, ठीके, बस योँ ही, तो random acts of kindness, यानि kindness यानि दयालता, यानि दूसरों की को बदलने के लिए, दूसरों के लिए, कुछ अच्छा करने के लिए, दूसरों की help करने के लिए, बस योँ ही कुछ कर दो, ठीके, I think, they call it, मुझे लगता है, कि वे ऐसा कहते हैं, वे कौन, ये बच्छो, जो ईश्वर ह जो God है, उसके लिए बोल रही है, teacher, कि मुझे लगता है, कि ईश्वर का ये कहना है, कि हम दूसरों के लिए कुछ, योँ ही कुछ कर दें, है न, बिना किसी स्वार्थ के, नुश्वार्थ के, ठीके, बदले महमल से कुछ नहीं चाहिए, ठीके, बस योँ ही कर दें, तो believe in angels, और angels में विश्वास रखो, angels यानि यहां एक तरह से God के लिए ही आया है, है न, angels में विश्वास करें, they return the favor, वो उसका नाम में देते हैं, वो उसका ऐसा नाम में देते हैं, ओके, तो इस story का last में ये moral है, कि ईश्वर, देखो, जब भी हम किसी के लिए अच्छा कर करते हैं, तो बच्चों देखने वाला इश्वर होता है, और God अपने तरीके से उसका एनाम जो है आपको जरूर देता है, कभी ना कभी, अगर आज हम कुछ अच्छा करते हैं, तो जरूर इश्वर कुछ प्लानिंग अपने आप बना लेता है, उसके लिए, ओके, so students कैसी लगी यह story, और really it's very very nice, और यह teacher जो है, यह बहुत ही important message जो है, उन्होंने दिया है, सभी teachers के लिए, सभी students के लिए भी, okay, कि अभी अपने teachers को कभी नहीं बूलना चाहिए, और उनका हैसान बंद होना चाहिए, और जो भी आपको सीखने के लिए मिले हो, उसको सीखना चाहि है, और कि strengths तो इसी की साथ आपको chapter होता है, finished, तो next video में इसकी question answers देखेंगे exercise की, तो तब तक लिए bye and take care and thanks for watching